लेज टाइँछ दिलिू ए अõr सेंट्रलFORE सेंट्रल एलेक्षिन कमिशन ने दिल्ली के चनाओं की गोच ना कर दिये है कि दिल्ली के लोग भी चुर्णाओं के लिए तैयार हैं उत्सुक हैं और हम आदमी पार्टी भी चुनाव के लिए तयार है उत्सुक है इस बार दिल्ली का चुनाव दिल्ली सरकार के कामों पे होगा लोग मन बना चुके हैं कि इस बार काम पे वोट डालेंगे कि और यह शायद सकतर साल के इतिहास में पहली बार होगा कि वोटश्कूलों के नाम पे पढ़ेगा कि वोट अस्पतालों के नाम पे पढ़ेगा पॉजट्टीव और अभी तक वोट इसलिए पढ़ता था कि स्कूल खराब हो सद्के ठीकनी कराई पानी ठीकनी किया इस लोगो खुशी से वोट देंगे पॉजटिव वोट देंगे कि सद्के बहुत Lवी स्कूल अच्छे उगया जी अस्पिटाल बहुत अच्छे दिल्ली में मोटे मोटे तौर पे दो पार्टियों की सरकार है भाजपा की सरकार है और आम आदमी पार्टी की सरकार है दिल्ली के लोगों ने भाजपा को जिम्मेदारी दिये पुलिस संभालने की नगर निगम संभालने की और डीडिय संभालने की और दिल्ली के लोगों ने आम आदमी पार्टी को जिम्मेदारी दिये है Education Department की, Health Department की, PWD Department की, जल बोड की और अन्य तमाम Departments के तो अब दिल्ली के लोग यह देखेंगे कि MCD ने, BJP ने अच्छा काम किया MCD में नगर निगम में अच्छा काम हुआ, पुलीस ने अच्छा काम किया, दीडिये ने अच्छा काम किया, या फिर आम आदमी पाटी ने शिक्षा में अच्छा काम किया, स्वास्थ में अच्छा काम किया, सडकें अच्छी बनाई, पानी अच्छा दिया, बिजली अच्छी दी, लोग ये देखेंगे और सब के सामने है कि दिल्ली के लोग अब दिल्ली को MCD नहीं बनाना चाहते हैं किgonले किया अधिक पुरा है दिल्द के लोग शिक्षा से कोछ और जब्ली लोह, अगर हम लगता है काम कि कि तो हमें वोट देना तो हम दुबारा सरकारी भनाने öगे अगर हमने काम आपको लगता है हमने काम नहीं किया हमें वोट मत देना यह statement कहने के लिए हिम्मत चाहिए यह statement पांच साल सरकार चलाने के बाद मुझे नहीं लगता आज तक 70 साल में किसी भी मुख्य मंतरी ने दुबारा चुनाओं में जाने के पहले अपने मत दताओं को address करते हुए यह statement दिया होगा कि अगर मैंने काम किया है तो मुझे वोट देना अगर काम नहीं किया तो मुझे वोट मत देना हम लोग दिल्ली में सब के घर जाएंगे हमने जो पांच साल में काम किया मैंने दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पे काम किया सब के मुख्यमंत्री के तौर पे काम किया मैंने यह नहीं देखा कि यह आम आदमी पार्टी वाला है मैंने यह नहीं देखा यह बीजेपी वाला है मैंने यह नहीं देखा यह कॉंग्रेस वाला है स्कूल अच्छे करे उसमें बीजेपी के लोग भी पढ़ते हैं, आम आदमी पार्टी के लोग भी पढ़ते हैं, कॉंग्रेस के लोग भी पढ़ते हैं, हमने पानी अच्छा करा, घर घर पानी पहुचाया, हमने यह नहीं देखा कि बीजेपी वाली गली में पानी मत पहुच करा आज हम जब घर घर जाएंगे लोगों के बीच में जाएंगे तो उनसे यही कहेंगे हम बीजेपी के लोगों के पास भी जाएंगे कल बीजेपी वालों आपके परिवार के लिए अस्पताल ठीक हुए है है। इसको इसको रुकने मत देना इसको इसको रोक मत देना इसको ठीक हुआ है। क्योंकि अगर आपने अब सरकार बदल दी तो सब को पता है कि यह सारा मामला रुक जाएगा स्कूल फिर से còn से खराब मत देना इस बार दिल्ली के लिए वोट देना इस बार देश के लिए वोट देना इस बार अपने बच्चों के और अपने परिवार के विकास के लिए वोट देना हम यह नहीं कहा रहे आप अपनी पार्टी चोड़ो अब जिस पार्टी में उस पार्टी में रहो लेकिन इस का वोट आप काम के नाम पे देना दिल्ली के विकास के नाम पे देना अपने बच्चों की शिक्षा के नाम पे वोट देना तो हम बीजेपी वालों से भी वोट मांगेंगे और हमें पूरी उम्मीद है कि सभी पार्टियों के लोग इस बार दिल्ली में काम के नाम पे दिल्ल नहीं करनी आती गाली गिलोज की राजनीती कल मैंने देखा था हमारे देश के ग्रह मंत्री उन्होंने दिल्ली में आके किसी कारेकरम में भाशन दिया था दिल्ली का मुख्य मंतरी होने के नाते मैंने उनका पूरा भाशन सुना मुझे पूरी उमीद थी कि ग्रह मंतरी जी भाशन दे रहे हैं दिल्ली के अंदर आके दे रहे हैं दिल्ली के विकास की बात होगी हमारे कामों की कोई कमी बताई जाएगी लेकिन पूरा का पूरा भाशन उन्होंने केवल मुझे गाली देने के सिवा और कुछ नहीं किया उनकी गालियां हम सहर्ष स्विकार करते हैं जब आप राजनीती में होते हैं पब्लिक लाइफ में होते हैं तो गालियां सुननी पड़ती हैं कि हमेरी उंसे निवेदने है कि हमएब मैनिफेस्टों बनाने जा रहे हैं अगर दिल्ली के विकास को लेकि उनके पास कोई अच्छा विजन है वह हमें बताएं हम उनके सारे अच्छे सुज्वाबं को मैनिफेस्टों में भी डालेंगे और आगे अगले پांट साल में जब हमारी सरकार बनेगे उसको लागू भी करेंगे हम मिलके दिल्ली को अच्छा बनाना चाहते हैं हमें इसमें सारी पार्टियों का स्यूप चाहिए हमें इसमें दिल्ली के दो करोड लोगों का स्यूप चाहिए और हम मिलके दिल्ली को और बहतर बनाएंगे और बहत होना चाहते हैं अगर आपके कोई क्वेश्चन होगा दिल्ली का चुना होगा शिक्षा के उपर दिल्ली का चुना होगा अस्पतालों के उपर दिल्ली का चुना होगा सडक के उपर दिल्ली का चुना होगा कच्छी कोलोनियों के उपर दिल्ली का चुना होगा पानी के उपर तो कैसे करना चाह रहे हैं वो मुझे भी समझ नहीं आया करनी है और जिस तरह का दिली के अंदर माहौल है दिली के लोग इस विकास की घाड़ी को ये गाड़ी को जंग लग गया था बड़ी टेल्वेल देके सफाइब करके रोगन वगन पूताइब इसको ठीक किया अब यह 100 कि स्पीड से चल रही है अब दिली के लोग एक्सलेटर पर दवाएंगे आठ फर्वरी को है ना आठ को और यह दोसों की स्पीड से चलेंगे मैं एक्चली यह देख रहा हूं इस बात की मुझे खुशी भी है कि जब भी वो आते हैं आज तक उन्होंने किसी भी नेता ने बीजेपी के या कॉंग्रेस के हमारे शिक्षा में कमी निकाली हमारे हेल्थ में कमी निकाली हमारी सडकों में कमी निकाली हमारी बिजली में हमारी पानी में हमारी महिलाओं की अत्र में कमी निकाली वो केवल और केवल मुझे गाली देत झाल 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 झाल